Hey guys, welcome to my class. My name is Kanchan and you're watching English Connection. Guys, आज का जो टॉपिक है इसके बिना आपका एक भी दिन नहीं बीतता। जी हाँ, आज जो वर्ड सीखने वाले हैं वो है could, would, should. बड़े ही इंपॉर्टेंट वर्ड्स ये हैं, क्या पता है, ये हैं modal verbs. Modal verbs पर मैं एक अलग से वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन आप लोगों की डिमांड पर सेपरेटली एक एक करके मैंने बताने का प्रॉमिस किया था। सो आज मैं हाजिर हूँ आपके सामने। और ये could would should बड़े कंफ्यूजिंग होते हैं और जैसा कि आप देख रहे हैं ये सिमिलर साउंड कर रहे हैं, राइमिंग वर्ड्स हैं could would should, लेकिन ये भाई भाई से लग रहे हैं, लेकिन इसमें एक बहन भी है और वो है should. कैसे, मैं आपको बताती हूँ। तो गाइस, could और would को अलग समझेंगे और should को अलग समझेंगे। Should को मैंने कहा बहन, तो बहन किस लिए कहा? बहन क्या करती है? बहन बहुत अच्छा सलाह देती है, तो ये सलाह देने का काम करते हैं, ठीक है। जैसे मैं कहूँ you should watch more videos, आपको और वीडियोस देखनी चाहिए। तो सलाह देना और सलाह मांगना दोनों के लिए यूज़ होते हैं। और इसमें ज़्यादातर क्या होता है कि हम बोलते हैं करना चाहिए। क्या कहते हैं? करना चाहिए। You should study English every day, आपको अंग्रेजी हर दिन पढ़ना चाहिए। तो should तो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आराम से आपको समझ आ जाएगा, इसका यही सेंस निकलता है, ठीक है। लेकिन could और would जो ये दोनों भाई हैं ये इंटरचेंजेबली भी यूज़ होते हैं, यानी इनके बीच की कन्फ्यूज़न दूर करना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले इसे समझेंगे। अब मैं बता दूं कि could जो सेंस देगा वो सकना का सेंस देता है, ठीक है, कोई काम कर सकने की बात कर रहे हैं, और भी चीज़ें हैं। और जो would है ये कहता है मान लीजिए कोई चीज़ करूँगा, ठीक है, तो ये ऐसा सेंस देता है। sentences में समझते जाएंगे, सब कुछ बहुत अच्छे से क्लियर होगा। सबसे पहले could की बात करते हैं। मैंने लिखा है could क्या है, पास्ट ऑफ can. तो could past of can है, यानी कि कैन की पास्ट फॉर्म could है, लेकिन हमेशा could इसी तरीके से यूज़ हो ऐसा नहीं है। जहाँ जहाँ आप can use कर सकते हैं, तो सबसे पहले बात करेंगे कैन हम क्यों यूज़ करते हैं। जैसे कि आप कहते हैं I can lift this heavy box, मैं इस भारी बॉक्स को उठा सकता हूँ। एबिलिटी बताई आपने, तो जहां आप can use कर सकते हैं वहां आप पास्ट के लिए could use कर सकते हैं। तो जब भी एबिलिटी यानी योग्यता इन द पास्ट, पास्ट की किसी एबिलिटी की बात करेंगे तो आप बेझिझक आंख बंद करके could का यूज़ कर लीजिए बहुत आराम से। तो could क्या करता है, could हमें बचपन में भी ले जाता है, यानी कि हमारे पास्ट में ले जाता है। तो इसमें जो सेंस आएगा मैं ये कर सकता था, तो सिर्फ सकता था नहीं बोलते ना, हम क्या बोलते हैं हिंदी में, हम सकता था की जगह ये भी बोलते हैं कर लेता था, कर पाता था, मैं बहुत भारी बॉक्स उठा पाती थी, उठा सकती थी, है ना। इस तरीके से सेंटेंस देखते हैं, बचपन में चलते हैं। I could read Sanskrit when I was seven. जब मैं सात साल की थी तो मैं संस्कृत पढ़ सकती थी, मैं संस्कृत पढ़ पाती थी, ठीक है। तो जो भी एबिलिटी पास्ट की है could का यूज़ बड़े आराम से कर सकते हैं। एक और, my mom couldn't, couldn't क्या है यहाँ पे, could not का कॉन्ट्रैक्शन है। My mom couldn't swim when she was a child. जब मेरी माँ छोटी थी, बच्ची थी, तब वो तैर नहीं पाती थी। तो could का यूज़ आपने समझा, तो could not भी तो आएगा। नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए could और नॉट लगा दिया।
I couldn't speak English four years ago. चार साल पहले मैं अंग्रेजी नहीं बोल सकती थी या नहीं बोल पाती थी। तो यहाँ भी आपने देखा कुडंट यानी could not. एक चीज़ ध्यान देने की है कि जो भी वर्ब्स आज आप सीख रहे हैं ना, should, could, would, जब इनके साथ मेन वर्ब आती है, यानी ये सेंटेंस में as a helping verb use हुए हैं, modal verbs हैं, modal verbs हेल्पिंग वर्ब्स की ही कैटेगरी में आते हैं, तो इनके साथ हमेशा ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है, ताकि आप कोई मिस्टेक ना करें। तो आपने देखा कि पास्ट की एबिलिटी के लिए आपने could का यूज़ किया, तो पास्ट की बात की थी हमने, तो क्या सिर्फ पास्ट में ही could use होगा? जैसा कि मैंने कहा कैन का पास्ट है, ऐसा नहीं है। ये जो could है, would है, ये सिर्फ पास्ट में यूज़ नहीं होते, ये पास्ट में तो यूज़ होते ही हैं, प्रेजेंट और फ्यूचर में भी यूज़ होते हैं। और यही कन्फ्यूज़न की जड़ भी है, क्योंकि जब तीनों टेंस में इन्हें हम यूज़ करेंगे, जैसे नॉर्मल आप वर्ड्स पढ़ते हैं इज एम आर, ठीक है, हमने प्रेजेंट में यूज़ किया, वॉज वर पास्ट में यूज़ किया, विल शैल हमने फ्यूचर में यूज़ किया, तो ये तीनों में यूज़ होते हैं, लेकिन तीनों में इनके फंक्शंस अलग होते हैं। पास्ट में एबिलिटी बताई, अब ये जो पॉसिबिलिटी है ये बताएंगे प्रेजेंट और फ्यूचर में, यानी कि प्रेजेंट और फ्यूचर में कोई पॉसिबिलिटी बता रहे हैं कि कोई चीज़ संभव है, ऐसा हो सकता है, तब हम इसका यूज़ करेंगे। तो सेंस यही आएगा, मतलब कि सेंटेंस के एंड में सकता है ऐसे ही आएगा, सकता है, सकती है, सकते हैं, लेकिन सेंस को समझ के हम उसे ट्रांसलेट करेंगे। She could be in the kitchen, sentence में अच्छे से समझ पाएंगे। She could be in the kitchen का मतलब वो रसोई में हो सकती है, मतलब कि हो सकता है कि वो रसोई में है, हो सकता है वो कहीं और हो, इसलिए हमने could का यूज़ किया। She could be in the kitchen, इसका मतलब है maybe she is in the kitchen, यानी कि शायद वो रसोई में हो। तो जब डाउट है, सर्टेनिटी नहीं है, पॉसिबिलिटी है, तो could का यूज़ हमने प्रेजेंट के लिए किया। ये प्रेजेंट है, अभी की बात कर रही हूँ। She could be in the kitchen, किसी ने मुझसे पूछा वेयर is she, मैंने कहा she could be in the kitchen, ठीक है, यानी कि वो रसोई में हो सकती है। अगला, Meera could visit us on Monday, इसका मतलब है कि मीरा सोमवार को हमसे मिलने आ सकती है। तो सोमवार को आ सकती है, समझ में आ रहा है बात से कि फ्यूचर की बात कर रहे हैं, लेकिन क्या है कि हो सकता है कि वो सोमवार को हमसे मिलने आए, हो सकता है उसे कोई काम आ जाए तो वो ना आए, सर्टेनिटी नहीं है, शायद वो हमसे मिलने आएगी। तो maybe Meera will visit on Monday, visit us on Monday, ठीक है। तो यहाँ मैं यही कहना चाह रही हूँ कि जब शायद है, पॉसिबिलिटी, इसका यही मतलब है कि मे बी, शायद, शायद ऐसा हो, तो फ्यूचर के लिए भी हम could का यूज़ करेंगे अगर सर्टेनिटी नहीं है तो। दो चीज़ें क्लियर हो गई, पास्ट की एबिलिटी और प्रेजेंट और फ्यूचर की पॉसिबिलिटी, could का यूज़। अब एक जो कि आप दिन में कई बार यूज़ करते हैं, polite request. Polite request, polite का मतलब हुआ विनम्र निवेदन। अगर आप नॉर्मली किसी से कुछ मांग रहे हैं, कह रहे हैं, तो आप कैन का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर पोलाइट वे में कहना चाह रहे हैं तो could का यूज़ करेंगे। तो आप मोस्टली ऐसे सेंटेंस बोलेंगे, could you then do something for me और समथिंग लाइक दिस. तो जो हिंदी में सेंटेंस होगा कुछ ऐसे होगा, क्या आप मेरे लिए ऐसा कर सकते हैं, यानी विनम्र निवेदन है, क्वेश्चन है लेकिन ये निवेदन होता है।
जैसे कि could you please hold this for a minute, क्या आप एक मिनट के लिए कृपया इसे पकड़ सकते हैं। यानी कि मान लीजिए आप कहीं जा रहे हैं, आपका बैग है तो आप चाह रहे हैं कोई इसे एक मिनट के लिए पकड़ ले, आप जस्ट वापस आ जाएं जल्दी से, ठीक है। Could you do me a favour please, इसका मतलब क्या आप मेरा एक काम कर सकते हैं। तो could use किया, पोलाइट हो गया, तो पोलाइट रिक्वेस्ट कर रहे हैं, बेझिझक could use कीजिए। अब जैसा कि मैंने कहा could would भाई भाई, तो यहाँ यानी कि पोलाइट रिक्वेस्ट वाले सेंस में आप could को would से एक्सचेंज कर सकते हैं। आप बोल के देखिए, would you please hold this for a minute, क्या आप इसे एक मिनट के लिए पकड़ेंगे। तो यहाँ अगर would use किया तो वो भी बहुत ही पोलाइट वे है। Would you do me a favour please, तो could या would आप दोनों में से कोई भी यूज़ कर लें, दोनों ही पोलाइट वे हैं, ठीक है। अब एक आता है रिपोर्टेड स्पीच। रिपोर्टेड स्पीच यानी कि डायरेक्ट इनडायरेक्ट की बात कर रहे हैं, तो ये इनडायरेक्ट स्पीच की बात कर रहे हैं। तो जैसा कि मैंने आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट के वीडियो में बताया, अगर ना देखा हो तो ज़रूर से देख लीजिएगा गाइज, कि जब भी उसमें Modal verbs आते हैं, जैसे कैन आता है तो इनडायरेक्ट बनाते समय हम could कर देते हैं, यानी कि जब भी हम इनडायरेक्ट में सेंटेंस बोलेंगे यानी रिपोर्टेड स्पीच में, तो हम हमेशा could का यूज़ करेंगे कैन वाली जगहों पे। किसी ने बोला, उसने कैन करके बोला, आप उसे could में बताएंगे। जैसे she said that she could dance, उसने कहा कि वो नाच सकती है। तो यहाँ पे जो ओरिजिनल सेंटेंस था, जो उसने कहा था वो था she said, फिर इन्वर्टेड कॉमा में लगा देंगे एक नॉर्मल सेंटेंस की तरह, यानी कि आपके डायरेक्ट सेंटेंस की तरह। वो क्या था, उसने बोला she said in comma inverted comma I can dance. तो जब हम इसे किसी और को बता रहे हैं इनडायरेक्ट स्पीच में, तो वो can could में चेंज हो गया, यानी इनडायरेक्ट स्पीच में हमेशा could आएगा, ठीक है, उसमें कैन नहीं आएगा। तो ये आपके लिए क्लियर हो गया, she said that she could dance. अब देखिए एक और, she said that he couldn't walk, अगर पॉजिटिव है तो नेगेटिव भी तो बनेगा। उसने कहा कि वो चल नहीं सकता, ठीक है। तो अगर उस टाइम पे उसने बोला था चल नहीं सकता, मान लीजिए अभी आप बोल रहे हैं तो कभी-कभी हिंदी में आप इसी तरीके से बोलते हैं, कभी आप कहते हैं कि उसने कहा कि वो नहीं चल सकता था उस टाइम के लिए, ठीक है, इंग्लिश में इस तरीके से। तो could का यूज़ यहाँ तक। अब आते हैं would पे। Could आपके लिए क्लियर हो गया। अब would भी पास्ट ऑफ will, will का पास्ट है would, ठीक है, लेकिन हमेशा ऐसे यूज़ हो ऐसा ज़रूरी नहीं, जैसे मैंने उसमें बताया था। तो for repeated actions in the past, ध्यान दें could use किया था पास्ट की एबिलिटी के लिए, would use करेंगे जब हम पास्ट के लिए तो वो क्या होगा, फॉर रिपीटेड एक्शन, जो चीज़ आप पहले किया करते थे। मान लीजिए आपने कोई काम रिपीट किया तो आप बोलते हैं मैं ऐसा किया करता था, ठीक है, तो वहाँ पे आप बड़े आराम से would का यूज़ कर सकते हैं। तो पास्ट में रिपीटेड एक्शन किया करता था। Sentence, when I was little, जब मैं छोटी थी, I would often go to my granny's house, मतलब मैं अक्सर मेरी नानी के घर जाया करती थी। तो ये जो would है आप रिलेट कर पा रहे होंगे इससे, यूज्ड टू से।
है ना। आप ये भी बोल सकते हैं I used to go to my granny's house, ठीक है, और या फिर I would often go to my granny's house. तो आप इस सेंस में would का यूज़ बहुत आराम से कर सकते हैं। एक और sentence, 2 years ago I would study English 4 hours a day. 2 years ago यानी 2 साल पहले, अब पिछली बात कर दी, ठीक है, पास्ट की। I would study English 4 hours a day, मैं 4 घंटे अंग्रेजी पढ़ा करती थी, बट नाउ आई डोंट, लेकिन अब मैं नहीं करती। तो करती थी तो मैंने would का यूज़ किया। आप कोई भी चीज़ अपने बचपन की स्टोरी बता रहे हैं, would से आप बता सकते हैं बहुत आराम से, ठीक है। तो आप would का यूज़ कर करके पूरा एक पैराग्राफ बोल सकते हैं। अब would आता है to talk about imaginary situation. ये क्या है इमेजिनरी सिचुएशन? यानी कि जो चीज़ आप इमेजिन कर रहे हैं कि ऐसा होगा या ऐसा होता तो ऐसा होता, तब आप would का यूज़ करेंगे। तो प्रेजेंट और फ्यूचर में, ठीक है, वो पास्ट था जिसमें आपने रिपीटेड एक्शंस यूज़ किया, प्रेजेंट और फ्यूचर में आप यूज़ करेंगे इमेजिनरी सिचुएशन के लिए would का यूज़। कैसे? कर देता, कर दूंगा, जैसे मैंने बताया। सेंटेंस देखिए, इफ़ आई वर यू, अगर मैं तुम होती, ठीक है, तो अगर मैं तुम होती बोल रही हूँ तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि मैं आपकी जगह हूँ, इमेजिन कर रही हूँ। तो ये सेंटेंस ने बता दिया कि इमेजिनरी सिचुएशन है, तो हम would का यूज़ करेंगे। If I were you I would make a lot of changes, अगर मैं आपकी जगह होती तो मैं बहुत सारे बदलाव करती। एक और sentence, I would go to her party if she invited me, अगर वो मुझे इनवाइट करती है, आमंत्रित करती है, तो मैं उसकी पार्टी में जाऊंगा। तो आप ध्यान दें कि मैं यहाँ प्रेजेंट की बात कर रही हूँ, यहाँ फ्यूचर की। अब आप सोचेंगे यहाँ इनवाइटेड आया, यहाँ वर आया, लेकिन ये पास्ट की बात नहीं है। तो ये कंडीशनल सेंटेंस है। इमेजिनरी सिचुएशंस में मोस्टली कंडीशनल सेंटेंसेस ही हैं। कंडीशनल पर भी मैं वीडियो बना चुकी हूँ, वो ज़रूर देखिएगा। ये है टाइप ऑफ सेकेंड कंडीशनल। तो ये जो सेकेंड कंडीशनल है इसका यही रूल है कि भले ही इसमें हम पास्ट सिंपल यूज़ करते हैं, लेकिन पास्ट की बात बिल्कुल नहीं करते, प्रेजेंट और फ्यूचर की करते हैं। बहुत लोग मेरी इस बात से अग्री नहीं करेंगे क्योंकि बहुत सारे टीचर्स इसी तरीके से बताते हैं कि हम पास्ट के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन गाइस कहीं भी चेक करके देख लीजिए, हम इसे जब भी यूज़ करते हैं तो हम प्रेजेंट या फ्यूचर की बात करते हैं, पास्ट की बात नहीं करते। सेकंड कंडीशनल की मैं बात कर रही हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हैं हमने इनवाइटेड यानी पास्ट सिंपल यूज़ किया, लेकिन बात की फ्यूचर की कि अगर वो मुझे पार्टी के लिए इनवाइट करती है तो मैं जाऊँगा उसकी पार्टी में, ठीक है। एक और सेंटेंस देखते हैं, if I had listen to my father, अगर मैंने मेरे पिता की बात सुनी होती, I wouldn't be in trouble, यानी would और नॉट का यूज़ किया कि मैं मुसीबत में नहीं होती। तो ये मिक्स्ड कंडीशनल है, इस पर भी मैं वीडियो बना चुकी हूँ, ज़रूर से देखिएगा उन वीडियोस को, क्लियर हो जाएगा कॉन्सेप्ट। तो इसमें पास्ट की कंडीशन थी और हमने इस तरीके से इमेजिनरी सिचुएशन की अगर सुनी होती तो अभी मैं मुसीबत में ना होती। तो ये भी सिचुएशन जो अभी की है वो प्रेजेंट की है, ठीक है, क्लियर आपके लिए। इस कॉन्सेप्ट को एक बार वो देखेंगे, बहुत अच्छे से क्लियर होगा। तो इमेजिनरी सिचुएशंस में हम would की बात करते हैं।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। टू मेक पोलाइट रिक्वेस्ट, ये could भी करता था, एक्सचेंज कर सकते थे। यहाँ ऑफर्स भी ऐड हो गया और इनविटेशंस भी, यानी कुछ ऑफर कर रहे हैं तो आप इसका यूज़ करेंगे, कुछ किसी को कोई इनविटेशन दे रहे हैं तो भी आप इसका यूज़ करेंगे। सेंटेंस देखते चलते हैं, ये भी प्रेजेंट और फ्यूचर की बात करेंगे हम, करेंगे या कर देंगे। Sentence, would you pass the salt please, आप खाना खा रहे हैं, would you pass the salt please, क्या आप नमक पास कर देंगे, ठीक है, कृपया लगा के। फिर would you mind opening the window, would you mind opening the window, इसका मतलब यही है कि आप खिड़की खोल देंगे, विनम्र निवेदन है, लेकिन आप इस तरीके से भी कह सकते हैं आपको कोई आपत्ति तो नहीं है खिड़की खोलने में। So would you mind opening, अब आप ध्यान दीजिए जब भी हम माइंड के साथ यूज़ करते हैं तो माइंड के बाद ये आता है जेरंड फॉर्म, यानी कि वर्ब में I N G, इसको आप ध्यान रखिएगा। Would you mind doing something बोलना है और would you do something बोलना है। एक और, would you like tea और कॉफ़ी, आप चाय लेंगे या कॉफ़ी, ये ऑफर है, कोई आपके घर आया आप इस तरीके से पूछ सकते हैं। Would you like to join us for the dinner, ये इनविटेशन है, क्या आप रात के भोजन के समय हमें ज्वाइन करना चाहेंगे, तो ये इनविटेशन है would you like. आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं रिपोर्टेड स्पीच। जैसा कि मैंने कहा इनडायरेक्ट सेंटेंसेस में जब इनडायरेक्ट स्पीच आएगा तो वहाँ पे भी हम would का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो क्या बताएगा, फ्यूचर इन द पास्ट, यानी कि पास्ट की बात को ही तो हम इनडायरेक्ट में बताते हैं ना, तो उस टाइम पे जो फ्यूचर के लिए आप विल यूज़ करते हैं वो जब इनडायरेक्ट में आता है वो would बन जाता है। तो यहाँ भी एक तरीके से ये विल के पास्ट के रूप में यूज़ हुआ है। She said that she would dance, original sentence में था I will dance, जब चेंज किया तो ये हो गया she would dance, उसने कहा कि वो नाचेगी। ठीक है, I knew he would win, I knew, मुझे पता था वो जीतेगा। तो ओवरऑल ये ध्यान दीजिए कि सेंटेंस का जब एक पार्ट पास्ट में है तो दूसरे पार्ट में would आएगा, ठीक है, विल नहीं। I thought he would never come, मुझे लगा या मैंने सोचा कि वो कभी वापस नहीं आएगा, तो यहाँ I thought past था तो इसलिए हमने यहाँ would use किया लिया आराम से। ठीक है, तो इस तरीके से आप ध्यान देंगे कि सेंटेंस में एक पार्ट अगर पास्ट में है तो दूसरे वाले पार्ट में विल नहीं यूज़ करना, आएगा करेगा ये कहने के लिए would use करना है। ठीक है, अब आते हैं should पे। तो आपके लिए could और would क्लियर हो गया गाइस। कमेंट में लिख के ज़रूर से बताइएगा कि अगर आपको कोई डाउट था तो क्लियर हो गया या नहीं, क्योंकि मुझे पक्का विश्वास है कि सारे डाउट्स इससे रिलेटेड आपके क्लियर हो गए। Should to give और टू आस्क फॉर एडवाइस, जैसा कि मैंने कहा कि सलाह देना या सलाह मांगना, बहन जो बहुत अच्छा करती है, इस तरीके से याद रखेंगे, हमेशा याद रहेगा। करना चाहिए जैसा एंड में आता है, सेंटेंस के वर्ड्स आते हैं। You should work hard, तुम्हें कड़ी मेहनत करनी चाहिए, सलाह दे रहे हैं। Do you think, क्या तुम्हें लगता है I should phone हर, मुझे उसे फ़ोन करना चाहिए, क्या तुम्हें लगता है मुझे उसे फ़ोन करना चाहिए। Do you think I should phone her, ठीक है। सो do you think करके आपने सलाह मांगी, सलाह मांगी और इसलिए आपने should का यूज़ किया। तो गाइज एक और सेंटेंस, दे शुडंट, अब should है तो should not भी आएगा। They shouldn't waste their time, उन्हें अपना समय बर्बाद नहीं करना चाहिए। तो ये भी एक सलाह है। तो ये तो बहुत ही आसान है, बहुत ही आराम से आप यूज़ कर लेंगे। तो गाइज़ अब जो आपने could would should के बारे में सब कुछ क्लियर कर लिया, तो कैसा लग रहा है आपको? I am sure guys कि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई। फटाफट से अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए। और हाँ, इसके बाद आप सोच रहे होंगे कि ये जो इनके साथ हैव जुड़ जाता है, है ना, ये have, could have, should have, would have, इन्हें कैसे यूज़ करना है। तो गाइज इस कॉन्सेप्ट को लेकर बहुत जल्दी आऊँगी मैं, उसके लिए आपको चैनल पर बने रहना है। चैनल पर बने रहने के लिए आपको क्या करना है कि अगर आप नए हो चैनल पे, यानी कि सब्सक्राइब ना कर रखा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। उसके बाद बेल आइकॉन प्रेस कर देंगे, सारी नोटिफिकेशंस ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन पे सबसे पहले मिल जाएंगी, ताकि आप जो भी वीडियो नई आए वो देख सकें। तो ये कॉन्सेप्ट बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है, ये मैं आपको अश्योर कर सकती हूँ। तो इसके लिए करिए वीडियो का इंतज़ार। फिर मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो में। Till then keep learning and keep smiling. Thank you so much for watching this video. See you soon.